So hello everyone, welcome back to my channel again and again. So अभी चल रहा है वीडियो कंटिन्यू part_3 में। सो, देखिए अभी विहान एंड गर्वित की कैसी मस्ती शुरू है। इन्हें कर दिया है मैंने फ्रेश और अभी चलते हैं हम शंकी को फ्रेश करने के लिए, मतलब उसे नहलाने के लिए। सो, अभी इसकी बारी है, ऐसे भी मैं मतलब नहला देती हूँ क्योंकि गर्वित एंड विहान को मैंने पहले ही फ्रेश कर दिया था, क्योंकि उन लोग का जैसे जल्दी नहला दो तो फिर वो लोग फ्री हो जाते हैं, फिर चिड़चिड़ वगैरह नहीं करते हैं, मतलब तो लेट हो जाते हैं तो फिर चिड़चिड़ करते रहते हैं, इसीलिए। एंड शंकी को भी मैंने नहला दिया था। सो देखिए फ्रेंड, मेरे हाथ में ना मतलब बैंगल्स वेयर किया था मैंने, मेरे पार्ट टू वाले वीडियो में देखिएगा, मैंने तैयार हुआ था तो बैंगल्स वेयर किया था, तो उसका कुछ इन्फेक्शन हो गया था, मेरे को जो सूट नहीं करता है मुझे आर्टिफिशियल। और मम्मी ने बनाया था, सॉरी दीदी ने बनाया था पाव भाजी, तो बस वही सब कुछ चल रहा था। और फिर इन लोग की मस्ती स्टार्ट हो गई थी। तो देखिए पाव भाजी का वीडियो एक्चुअली शूट नहीं किया हुआ है, सो बस वैसे ही क्लिप थोड़ा सा डाल दिया था। तो देखिए आज हमारे घर पे क्या शुरू है, Mini Parlour. <laughs> घर में बना हमारा mini parlour. एक्चुअली लॉकडाउन है और मतलब, मेरी मतलब ऐसा है कि हम लोग घर पे ही सब कुछ कर लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि ज़रूरत नहीं, डिपेंड नहीं रहती किसी पे कि हमें पार्लर जाके ही रेडी होना या कुछ करना है। मुझे आता है पार्लर्स का तो मैं कर देती हूँ अपनी दीदी का। तो बस यही सब कुछ शुरू था। एक्चुअली इनकी हेयर कटिंग शुरू है अभी, और आगे देखिए और क्या-क्या चल रहा था हमारा। तो बस यूँ ही दीदी ने बोला कि Haircut करना है तो वो कर दिए। तो अभी मैं भैया की बेटी का Haircut कर रही हूँ, तो वो आई हुई है घर पे। तो देखिए अभी इसका Haircut किया हुआ है, दिख रहा है ना मस्त एकदम, और एकदम इजी टेक्निक में होता है ये। और मैं अपना Haircut अपना घर पे ही करती हूँ, मैं पार्लर नहीं जाती हूँ Haircut करने के लिए, मैं अपना Haircut खुद ही करती हूँ। सो देखिए इसका भी Haircut हो चुका है बहुत इजी तरीके से। लेंथ इसकी एज it is थी जो इसे चाहिए था, बस उसका थोड़ा सा स्टेप डला हुआ है। सो और बाद में ये बोल रही थी दीदी मुझे बैंग्स भी काटना है फ्रंट से, तो देखिए अब इसका बैंग्स भी कटिंग हो रहा है। और ये बहुत मतलब काफ़ी टाइम से पीछे पड़ी थी दीदी Haircut करना है, Haircut करना है, तो मैंने सोचा चलो आज कर ही लेते हैं। और ये देखिए हमारे सब लोग साथ में बैठे हुए थे। मेरी दीदी आई हुई थी बिलासपुर से, तो पहले भी आपको बता दिया, और दीदी सेकंड वाली एक आई है प्रतापनगर से, जो Nagpur में ही रहते हैं। तो ये लोग सब आए हुए हैं घर पे और फुल मस्ती शुरू है हमारी। तो अभी टाइम आया है सेकंड सिस्टर का, उसे थोड़ा है मतलब लेंथ छोटा चाहिए था हेयर का, तो देखिए मैंने इसे एकदम शॉर्ट कर दिया है। और ये सबसे इजी टेक्निक है, ये होता है ना कि अपने को जितना लेंथ चाहिए उसके हिसाब से अपन इसे हाई पोनी डाल लीजिए, और हाई पोनी डालने के बाद जितनी लेंथ में कट करना होता है, मतलब एक, एक इंच, हाफ इंच, डेढ़ इंच, दो इंच, उस हिसाब से उसे कट कर लेना। कट करने के बाद उसे हल्का सा कट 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 जो करते हैं ना स्टार्टिंग में, उस टाइप का करके Then pony open कर लीजिए। तो देखिए कुछ इस तरीके के स्टेप आ जाती है और अपने आप उसका बालों का शेप ले लेता है। शेप लेने के बाद उसे हल्का सा शेड कर लीजिए, मतलब सेट कर लीजिए। Then अपने बाल रेडी हो जाते हैं जिस लेंथ में आपको चाहिए था। तो मैंने तानिया एंड दीदी का करके दिया, तो नानी बोली मेरा भी कट कर दो। तो देखो नानी भी लाइन पे लगी हुई थी। तो ऐसे हमारे घर पार्लर का सिस्टम चालू था, जो एक के बाद एक सबका चल रहा था। कटिंग तक तो बात सीमित थी, बट दीदी बोले अब मुझे Threding भी करना है। तो देखिए अब कितने लोग नंबर लगाते हैं इस पर। तो अभी सेकंड सिस्टर का मैं Threding कर रही थी और उनका बेबी मतलब विहान देखिए बीच बीच में आके डिस्टर्ब करे जा रहा था। तो उनका तो Threding हो चुका, मम्मी की बारी आई थी तो मम्मी भी बोला मेरा भी Threding कर दो, अब सबका हो रहा है तो मैं भी बहती गंगा में हाथ धो लेती हूँ। तो यही सब था। और फिर मेरी सेकंड थर्ड वाली सिस्टर बोलती है अब इन दोनों का कर दिया तो मेरा भी कर दो, तो फिर इसका भी मैंने Threding करके दे दिया। तो ऐसा सब कुछ चल रहा था हमारे घर पे। मतलब ऐसा होता है कि जब हम चारों बहना साथ मिल जाती है ना तो हमें किसी की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। इतना फ़नी मोमेंट होते मतलब रहता है, नहीं सच में किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम लोग अपने आप में ही खुश हो जाते हैं। और मेरी दो सिस्टर है, मामा की बेटियाँ, हम छः बहना अगर साथ हो जाए तो फिर तो ज़रूरत ही नहीं होती है किसी की। तो देखिए विहान को खाने की तैयारी चल रही थी, प्लस मुझे भी भूख लगी थी कि काफ़ी टाइम हो चुका था। तो अभी मैं खाना खाने बैठी थी, तो मैं खा रही थी दाल चावल सिर्फ। और शैंकी भी देखो कितने स्टाइल से बैठा हुआ है। विहान को एक्चुअली खिलाना था खाना, बट तो देखो किस तरीके की मस्ती कर रहा था। तो उसे कैसा होता है ना, घूम घूम के खिलाना होता है। वो अगर मुड़ रहा तो अच्छे से खा लेता है ना, वरना उसके पीछे पड़े रहना पड़ता है। और बाहर बहुत अच्छी हवा चल रही थी, मौसम भी बहुत मस्त सा हो गया था, एकदम कूल कूल सा हो गया था और इतनी सुंदर हवा चल रही थी, मतलब सच में। तो मैं फटाफट से फ़्रेश हो गई थी। फ़्रेश होने के बाद मैंने सोचा अब इतना अच्छा मौसम है तो क्यों इसे मैं मिस करूँ। तो फिर मैं रेडी होके, मुझे एक काम था तो वो कर रही थी, मतलब मुझे एक ऑर्डर था केक का, तो मैं वो कंप्लीट कर रही थी। तो देखिए इस तरीके का मैंने केक रेडी किया था, चॉकलेट चोको बॉल का, तो चोको बॉल केक। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का रेडी हुआ था। ये रेडी करने के बाद जस्ट मुझे लगा फ़ोटो क्लिक करना चाहिए, तो मैंने आपके लोग के साथ में शेयर कर लिया। तो मुझे कमेंट्स में बताना कि ये कैसा दिख रहा था और ये कैसा बना है। एक्चुअली आप टेस्ट तो नहीं कर पाओगे पर देख के समझ सकते हो ना, तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा। तो देखिए अब बहुत अच्छा मौसम था तो मैं ऐसे मिस नहीं करना चाहती थी, तो मैं फटाफट से रेडी हो गई थी। और रेडी होने के बाद मैं आ गई थी ऊपर टेरिस पे रील्स का कुछ शूट करने के लिए। एंड आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। एंड देखिए मेरी अच्छी सी रील्स जो आप लोग को पसंद आए। और अब हो चुका था मेरा शूट करके, एक्चुअली बैकअप में रखना था थोड़ा सा, तो उसके लिए शूट कर लिया था। अच्छा मौसम भी था और मैं नीचे आई तो देखिए कितने अच्छे से वीडियो देख रहा है, मतलब आराम से अपने टेडी के साथ में। तो देखिए कितने आरामदायक मस्त वीडियो देख रहा था ये।
आजकल बच्चे लोग को कुछ सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सब अपने आप कर लेते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी होंगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।